तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूं दोस्तों, आपने अभी देखा होगा अभी ट्रेंड नया चल रहा है। अभी ज़्यादातर मोबाइलों में वर्चुअल रैम का एक ऑप्शन आपको दिखने दिखने लगा होगा। लाइक वीवो में, आईक्यू में और बहुत सारे कुछ लेटेस्ट मोबाइल आ रहे हैं जिसमें आपको वर्चुअल रैम का ऑप्शन मिल रहा है। बट अब यही ऑप्शन आपको सैमसंग के मोबाइल पे भी मिलने वाला है, या बोल सकते हैं कुछ सैमसंग के डिवाइसों में तो आ चुका है। आज मैं आपको बताने वाला हूँ सैमसंग के एक डिवाइस में A52 5G वाला, उस A52s 5G वाले मॉडल पे ये आपको वर्चुअल रैम का ऑप्शन मिल गया है दोस्तों। तो ये वर्चुअल रैम आपको मिलेगा कहाँ, कहाँ यूज होता है और एक्चुअल में इसका एक्सप्लेन करके बताने वाला हूँ इसका यूज क्या होता है, तो आपको डिटेल में बताऊंगा दोस्तों। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ये आप समझ पाएंगे दोस्तों। चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोड़ा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताने वाला हूँ वर्चुअल रैम के बारे में। तो यहाँ पर मैं अपने मोबाइल को रिकॉर्ड कर लूंगा स्क्रीन और वहां पर आपको लगा के दिखा दूंगा, जिससे आप इजीली वहां पर अंडरस्टैंड कर पाएंगे। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले करना क्या है, आपको जाना है अपने मोबाइल की सेटिंग पे। जैसे ही आप अपने मोबाइल की सेटिंग पे जाएंगे, सेटिंग पे जाने के बाद आप यहाँ नीचे की तरफ जाएंगे, आपको एक ऑप्शन मिलेगा डिवाइस एंड केयर का, बैटरी एंड डिवाइस केयर का ऑप्शन, आपको उसके अंदर जाना है। जैसे ही आप मेमोरी वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आप ऊपर की तरफ देखेंगे आपको एक ऑप्शन मिल रहा है कि आपकी, जैसे कि मेरी छह जीबी वाला वेरिएंट है ये, तो छह जीबी आपको वहां पर दिख रहा है और नीचे आप देखेंगे रैम प्लस वर्चुअल मेमोरी आपको चार जीबी दिख रही है, आपको नीचे दिख रहा होगा, ये आपको यहाँ पर दिख रहा है। मतलब कि आपकी छह और प्लस चार मतलब कि दस जीबी आपकी रैम हो चुकी है इनके हिसाब से। बट होता ये है दोस्तों, ये जो चार जीबी की रैम या वर्चुअल रैम या Ram Plus जो कि सैमसंग ने नाम दिया है उसको Ram Plus, इसका होता क्या है, ये जो चार जीबी वाला है ये आपके जो भी मोबाइल की जो मेमोरी होगी उससे कम हो जाएगी। लाइक जैसे मेरा मॉडल एक सौ अट्ठाईस जीबी वाला है तो एक सौ अट्ठाईस जीबी में से चार जीबी यहाँ पर वर्चुअल रैम के लिए चले जाएगा या Ram Plus के लिए चले जाएगा, बाकी मेरे पास यूजेस के लिए वन ट्वेंटी फोर जीबी बचेगा। तो ये होता कैसा है दोस्तों, यहाँ पर होता क्या है ये आपको मैं यहाँ पर अंडरलाइन करके दिखा देता हूँ। ये यहाँ पर आपको दिख रहा होगा Ram Plus करके। यहाँ पर होता क्या है, ये क्या करते हैं, यहाँ पर आपने कोई टास्क ओपन करा, लाइक मैंने अपने मोबाइल पे बहुत सारे टास्क ओपन कर लिए और कंटिन्यू मैं यूज कर रहा हूँ और छह जीबी रैम फुल ही हो चुकी है। बट अगर आप उसके बाद एक्सेस करेंगे और भी और भी कोई टास्क या फिर और भी कोई भी एप्लीकेशन या गेम आप अगर खोलते हैं तो आपका पुराना वाला क्या होता था ऐप, आपका पुराने वाले जो भी आपने टास्क खोल के रखा है वो बंद हो जाता था। बट वर्चुअल रैम में होगा क्या, वो जो आपके ओपन टास्क हैं उसमें से एक टास्क पुराने वाला जो आप उसको अभी यूज नहीं कर रहे हैं बट उसको यूज कर सकते हैं, मतलब उसमें डेटा खुला हुआ है, तो वो वर्चुअल रैम में शिफ्ट हो जाएगा और आपका जो नया टास्क है आप इजीली ओपन कर पाएंगे। उससे क्या होगा, आपकी मोबाइल की जो स्पीड है, स्पीड में कोई फर्क नहीं रहेगा, आपका प्रोसेस भी अच्छा चलता रहेगा और आपकी ऐप क्लोज भी नहीं होगी। तो वो होती है वर्चुअल रैम। इन फ्यूचर जब आप उस ऐप को ओपन करेंगे तो वो फट से ओपन हो जाएगा, आपको दोबारा खोलने ओपन होने का जो टाइम रहता है, जैसे कि आपने कोई ऐप गेम खोला तो वो पहले ओपन होने में टाइम लेता है, तो ऐसा कुछ नहीं होगा, वो सडनली ओपन हो जाएगा। ये जैसे कि पहले सिस्टम में यूज होते थे, विंडोज सिस्टम में ये पहले से आ चुका है, बट अब उन्होंने यहाँ पर उसको देना चालू कर दिया है। इसको एक तरीके से आप कह सकते हैं टेम्पररी की मेमोरी के टाइप की। ये एक टेम्पररी मेमोरी बना देता है, उसके अंदर वहाँ टास्क को रख देता है जिसको आप इजीली बाद में कैरी कर सकें। एक एग्जाम्पल के तौर पर बताता हूँ, जैसा कि मान लो आप, जैसे मैं रैम हूँ, मेरी जो रैम की कैपेसिटी है कि मैं एक बार में दो या तीन टास्क ही कर सकता हूँ, मैक्सिमम तीन टास्क कर सकता हूँ इकट्ठे, उसके बाद ज़्यादा टास्क नहीं कर सकता। और अगर मेरे पास कोई चौथा टास्क आ गया या चौथी ऐप मुझे ओपन करनी है, तो मुझे पहले जो तीन मेरे पास हैं, तीन में से एक तो बंद करनी पड़ेगी, तब मैं फोर्थ ओपन कर पाऊंगा। तो वो क्या करेगा, जो तीन में से एक जो टास्क है मेरा वो वर्चुअल रैम में चले जाएगा, वो वर्चुअल रैम में चले जाएगा और एक फोर्थ मेरा ओपन हो जाएगा। बट अगर मुझे वापस जो पहला वाला ओपन कर रहा हूँ तो मैं फट से ओपन करूंगा और वो ओपन भी हो जाएगा। जिस कंडीशन में मैंने उसको क्लोज करा था या वो जिस कंडीशन में वो था उसी कंडीशन में वो ओपन हो जाएगा। तो वो होता है वर्चुअल रैम। यहाँ पर अगर आप क्लिक करके देखेंगे आई बटन पे, इसको यहाँ से हटाता हूँ, यहाँ पर आई बटन पे देखेंगे तो यहाँ पर आपको दिख भी रहा होगा your internal storage can be use as virtual memory to improve app performance. जैसा कि मैंने आपको बताया, सेम उन्होंने यहाँ पर लिखा हुआ है कि ये आपकी जो इंटरनल स्टोरेज को यूज करेगा वर्चुअल मेमोरी को to improve our app performance, की ऐप की जो परफॉर्मेंस को इंक्रीज करने के लिए ये इन्होंने यहाँ पर इस फीचर को ऐड किया गया है। Ram Plus का ये अभी सैमसंग के A52s में यहाँ पर लॉन्च किया गया है। आने वाले टाइम पे हो सकता है ये सैमसंग के और डिवाइसेस में आपको दिखेगा। इसका मेन चीज अगर आप अब जाके स्टोरेज में देखेंगे तो आपकी चार जीबी की जो स्टोरेज है वो कम होके वर्चुअल रैम में इंक्लूड हो जाएगा। मतलब कि जो आपकी स्टोरेज है मोबाइल की चार जीबी कम हो जाएगी। बट यहाँ पर आपकी जो Ram Plus तो नहीं होगी छः और चार जीबी, बस आपके यूजेस के लिए टेम्पररी मेमोरी वहां पर बढ़ जाएगी, जिससे आपकी मोबाइल की परफॉर्मेंस में प्रॉब्लम नहीं आएगी और अच्छे से प्रॉब्लम आप अच्छे से आपका मोबाइल रन होता रहेगा। तो ये इसलिए ये वाला ऑप्शन दिया गया है। उम्मीद है कि दोस्तों आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। तो अगर आपको ये मेरी इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये मेरी वीडियो कैसी लगी, और हो सके तो मेरी वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और सबसे ज़रूरी चीज़ दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है, प्लीज़ मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले। तो thank you दोस्तों।